हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत है हमारे इस सेशन के अंदर। एक छोटा सा वीडियो होने वाला है जो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगा, क्योंकि अभी ना एक भर्ती निकाली गई है, हालांकि इसका नोटिफिकेशन आया है महात्मा गांधी, जैसे कि आप देख पा रहे हैं महात्मा गांधी सेवा प्रेरक भर्ती 2023 की है। राजस्थान के जो बच्चे हैं उनके लिए ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और किस किस के लिए रहेगी, यानी कि इसके अंदर क्या क्या क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए और क्या क्या सैलरी रहेगी, कौन इसके अंदर फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, एज कितना रहने वाला है, और ये सारी बातें हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो के लास्ट तक जुड़े रहिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा छोटा सा वीडियो रहेगा, बट आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर कोई एग्जाम नहीं होने वाला है, सीधा यहाँ पे भर्ती की जाएगी, तो चयन की प्रक्रिया कैसे रहेगी वो भी हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो कल परसों परसों की डेट में एक नोटिफिकेशन आउट हुआ है, ठीक है, शांति एवं अहिंसा विभाग के द्वारा तेरह तारीख को नोटिफिकेशन आउट हुआ है और इसके जो फॉर्म है वो भी शुरू हो चुके हैं। 16 अगस्त से लेकर 29 अगस्त तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। आपको नॉर्मल आपकी जो एसएसओ आईडी है ना, उससे जाके आप सिंपली फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और कोई भी यहाँ पे शुल्क नहीं लगेगा। आप चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, जनरल है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, कोई भी आपके लिए कोई भी शुल्क यहाँ पर नहीं लगेगा। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पर्टिकुलर नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इसके अंदर पचास हजार पदों पर ये भर्ती की जाएगी। अब बच्चों के मन में ये बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे कि मैम ये महात्मा गांधी सेवा प्रेरक भर्ती है क्या, जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लगभग ना पचास हजार पदों पर होगी और अगर आप ट्वेल्थ पास हैं, यानी कि मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है वो रहेगी ट्वेल्थ पास। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप यहाँ पर इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब देख लेते हैं क्या क्या यहाँ पे रहने वाला है। तो यहाँ पे ये डिपार्टमेंट जो है वो है शांति और अहिंसा विभाग, इसके द्वारा ये भर्ती निकाली गई है और पोस्ट का नाम क्या है, महात्मा गांधी सेवा प्रेरक, ठीक है। और यहाँ पे ध्यान रखिएगा पचास हजार पोस्ट है, बढ़ाई भी जा सकती हैं। और यहाँ पे जो वेतन मिलेगा वो आपको मिलेगा पैंतालीस सौ रुपए। अब आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे काम क्या करना होगा। यहाँ पे आपको जो महात्मा गांधी के जो भी काम किए गए हैं उनके द्वारा किस प्रकार से शांति और अहिंसा के मार्ग पर चला गया उनके बारे में लोगों को अवेयर करना है, यानी कि आपको घर घर जाके लोगों को यहाँ पे अवेयर करना होगा महात्मा गांधी के बारे में, उनके द्वारा जितने भी काम किए गए, किस प्रकार से फ्रीडम में उनका जो भी योगदान रहा है, वो सारी बातें आपको लोगों तक पहुंचानी होंगी। अब इसके लिए दस्तावेज भी कुछ चाहिए होंगे, डॉक्यूमेंट्स वगैरह, वो सारी बातें जानेंगे। लोकेशन राजस्थान, आप जिस भी जिले के अंदर हैं, जिस भी पर्टिकुलर एरिया में रहते हैं, वहीं से आप अप्लाई करेंगे।
फॉर एग्जाम्पल मान लीजिएगा कि आप जयपुर डिस्ट्रिक्ट में, जयपुर में रहते हैं या फिर आप जोधपुर वगैरह में हैं, तो आप पर्टिकुलर उसी एरिया के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप जोधपुर के हैं तो या आप अलवर के लिए भी अप्लाई करोगे, नहीं। आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं उसी से पर्टिकुलर उसी एरिया के लिए आप इसको अप्लाई करेंगे। एक जना एक ही फॉर्म को भर सकता है पर्टिकुलर एक एरिया से। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं। ऑफलाइन आपको भरना होगा, शांति और अहिंसा विभाग की जो साइट है वहां पे जाके आप भर सकते हैं फॉर्म को, कोई शुल्क नहीं है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया। 16 अगस्त से शुरू हो गए हैं फॉर्म फिलअप करने और ये चलेंगे आपके 29 अगस्त तक, ठीक है। और साथ ही में ध्यान रखिएगा, एज की बात करते हैं 21 से लेकर 50 वर्ष, यानी कि अगर आपकी एज जो है वो इस पर्टिकुलर क्राइटेरिया के अंदर आती है, आप 21 से लेकर 50 वर्ष तक की उम्र के हैं तो आप इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। एक साल के लिए नियुक्ति की जाएगी जिसके अंदर आपको हर महीने पैंतालीस रुपए दिए जाएंगे। और यहाँ पे अगर चयन की बात करते हैं, कोई एग्जाम यहाँ पर नहीं होगा, तो भर्ती कैसे होगी? आपके पास जो भी फॉर्म है, जब भी फॉर्म फिलअप किए जाएंगे तो देखा जाएगा आपके पास कौन-कौन सी डिग्रीज हैं। जैसे कि मान लो ट्वेल्थ पास तो मिनिमम है, अगर आपने पीजी वगैरह भी किया हुआ है तो वरीयता उसको दी जाएगी, या फिर आपके पास किसी स्काउट से रिलेटेड या कुछ ऐसा महात्मा गांधी से रिलेटेड कोई भी जैसे प्रतियोगिता वगैरह हुई है, अगर आपके पास उसका प्रमाण पत्र है तो आपको यहाँ पे वरीयता दी जाएगी। इस तरीके से चयन होगा और बाद में इंटरव्यू लिया जाएगा और ये देखा जाएगा कि आप किस प्रकार से लोगों को प्रभावित कर सकते हैं, किस प्रकार से अपनी बातों को रखते हैं, आपको नॉलेज कितना है, ये सब कुछ रहेगा, ठीक है, इंटरव्यू में। और अगर आप क्लियर कर जाते हैं तो ये जॉब आपकी है। चलिए, तो इसके अलावा एक साल का ये रहेगा, ये हमने बता दिया है चयन प्रक्रिया कैसे है, फॉर्म भरने होंगे, उसके बाद में आपको सेलेक्ट किया जाएगा और साथ ही में फिर इंटरव्यू होगा। इस प्रकार से यहाँ पे पूरा चयन किया जाएगा। आवेदन शुल्क जीरो है, 21 से 50 तक यहाँ पर एज है। डन। चलिए अब यहाँ से देख लेते हैं पर्टिकुलर, ये अगर आपके पास यहाँ पे प्रमाण पत्र है, नॉर्मली आपको ना, आप राजस्थान के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको जन आधार कार्ड चाहिएगा जो कि अभी कंपलसरी है। जन आधार कार्ड, आपको अपना जाति प्रमाण पत्र चाहिएगा, टेंथ की मार्कशीट वगैरह चाहिएगी, ट्वेल्थ की मार्कशीट, ये कुछ एक नॉर्मल जो रिक्वायर्ड जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो रहेंगे। उसके अलावा अगर आपके पास और भी कोई सर्टिफिकेट है, आपने कहीं पे किसी प्रतियोगिता में भाग लिया तो वो भी अगर आप यहाँ पे दे दोगे तो काफी अच्छा हो जाएगा, ठीक है, आपके जो चांसेस हैं वो काफी बढ़ जाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो जो भी फ्री बैठे हैं, पर्टिकुलर किसी एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं, नॉर्मल हैं, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिएगी तो आप अपने कमेंट सेक्शन में पुटअप कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर कोई भी यहाँ पर इच्छुक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर।